आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की Worksheet नंबर अड़तीस में। Worksheet नंबर सैंतीस में हमने हीरोन का सूत्र सीखा था, आज उसी पर बेस्ड हम कुछ क्वेश्चन कर रहे हैं। पहला प्रश्न है हमारा कि हम एक छाते को देख रहे हैं, यहाँ पर दो प्रकार के कपड़े लगे हुए हैं छाते में और इसमें कपड़े में दो विभिन्न रंग हैं। दस बराबर त्रिभुजाकार टुकड़ों को जोड़कर एक छाता बनाया और प्रत्येक टुकड़े का माप दिया है बीस बाय पचास बाय पचास। तो ये जो एक त्रिभुज है ये बीस बाय पचास बाय पचास है, तो ये पचास है दो और बीच में ये बीस है। अब आपको पता लगाना है छाते में कुल कितना कपड़ा लगा है। तो अगर आप एक त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लोगे, उसको दस से गुना करोगे तो पूर्ण छाते का क्षेत्रफल पता चल जाएगा और उतना ही कपड़ा हमारा इस्तेमाल होगा। तो यानी कि कितना कपड़ा लगा है इस प्रश्न को देखने के लिए आपको उसका क्षेत्र निकालना पड़ता है। ठीक है, तो क्षेत्रफल हम निकालेंगे, ए की वैल्यू है बीस, पचास और पचास, तो आप एस निकालोगे अर्ध परिमाप इसका, ये निकालोगे A plus B plus C by two, यानी बीस जमा पचास जमा पचास, और ये तुम्हारा आ जाएगा दो से भाग करके साठ सेंटीमीटर। उसके बाद त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालोगे S, S minus A, S minus B, S minus C. अब इसके बाद आप देख रहे हो कि एस का मान यहाँ पे साठ आ गया है। ठीक है, तो एस की जगह आपने लिखा साठ, ये साठ माइनस बीस, पहली, पहली साइड माइनस करते हो, साठ माइनस पचास दूसरी साइड, साठ माइनस पचास तीसरी साइड। ठीक है, अब हम इसको हल करते हैं, साठ में से बीस गए तो कितना आया चालीस, ये चालीस आ गया, ये साठ ऐसे कैसे, इसके जगह चालीस, इसको हल करके दस, इसको हल करके दस आ गया। अब हमें इसका क्षेत्रफल निकालना है, तो क्षेत्रफल निकालने के लिए आप ये देखिए कि ये जो दो दस है इनसे एक दस बाहर आ जाएगा, जो चालीस है इसको हम चार गुना दस लिख सकते हैं, तो इस वाले से एक दो बाहर आ गया, और साठ को हम लिख सकते हैं छः गुना दस, तो ये दो दस हो गए, इनसे एक दस बाहर आ गया। ठीक है, और छः को, अ, छः अकेला है क्योंकि छः के अंदर रह गया तीन इंटू टू, ये किसी के साथ नहीं आ सकता, तो दस गुना दो गुना दस बाहर और रूट छः अंदर, ये तुम्हारा हो गया दो सौ, दो सौ रूट छः वर्ग सेंटीमीटर स्क्वायर। इस प्रकार से आपने देखा कि ये जो था, आप किसी भी तरह से जैसा आपका माइंड चले अभाज्य गुणनखंड विधि से इसका वर्गमूल निकाल सकते हो। तो एक त्रिभुज का क्षेत्रफल तो ये निकला, और जब भी क्षेत्रफल लिखोगे तो वर्ग सेंटीमीटर या सेंटीमीटर स्क्वायर ऐसे लिख दोगे। त्रिभुज का अर्ध परिमाप लिखोगे तो पीछे सेंटीमीटर, ये यूनिट मैं आपको स्पेसिफाई कर रही हूँ, ये डालनी बहुत ज़रूरी है, ठीक है, नहीं तो मार्क्स कट जाते हैं। फिर दस त्रिभुजाकार टुकड़ों का क्षेत्रफल निकालना है तो इसी को आप दस से गुना कर दो, क्योंकि एक का है क्षेत्रफल, दो, अ, के लिए दो से गुना करते हैं, दस क्षेत्रफल के लिए दस से करते हैं, तो दस त्रिभुज के क्षेत्रफल निकालने के लिए दस से गुना करोगे तो गुना करने में दस और दो सौ गुना होंगे, दस को और दो सौ को गुना करना है दो हज़ार, रूट छः। ठीक है, मैं आपको पुनः याद दिला दूँ, वैसे जो बच्चे मेरी वीडियोस देख रहे हैं उनको अभी अच्छी तरह से याद हो गया है कि किस, कैसे कैसे मल्टीप्लाई करने और क्या क्या मिस्टेक्स होते हैं, लेकिन फिर भी मैं एक बार बता देती हूँ, फिर से याद करा देती हूँ कि आप ना इनको नहीं गुना करोगे, लास्ट में जाके बारह हज़ार बना दिया या कुछ भी बना देते हो, दस को छः से गुना कर देते हो, साठ इंटू दो सौ कर देते हो, कुछ भी करते हो, ये ये रूट सिक्स ना अलग रहेगा, ये आपका मल्टीप्लाई नहीं हो सकता, ये एक अपरिमेय संख्या है, ये परिमेय संख्या से गुना नहीं होगी। तो छाते में इतना आपका लग गया दो हज़ार रूट छः वर्ग सेंटीमीटर कपड़ा लग गया। अब एक और प्रश्न करते हैं इस पर। एक त्रिभुजाकार बोर्ड के माप है पाँच, बारह और तेरह। अब इस बोर्ड पर तीस प्रति वर्ग सेंटीमीटर की दर से पेंटिंग करने का व्यय ज्ञात करना है। तो पेंटिंग की दर जो है वो आपको दे रखी है, आप निकालने होगी कि इस पूरे बोर्ड पे पेंट करने के कितने पैसे लगे। तो ये निकालने के लिए इसकी कॉस्ट से हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, पर किसमें, क्षेत्रफल निकाल के। पहले इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालते हैं और क्षेत्रफल निकाल के फिर इस बोर्ड पर जो व्यय दिया गया है पेंटिंग का व्यय, उससे हम उसको गुना करेंगे। ठीक है, आइए इस प्रश्न को करते हैं। त्रिभुज का अर्ध परिमाप हम पहले निकालते हैं। तो यहाँ हम देख रहे हैं त्रिभुज का अर्ध परिमाप निकलेगा A A plus B plus C by two, तो पंद्रह जमा बारह जमा तेरह, पंद्रह जमा सॉरी पहली साइड है पाँच, दूसरी है बारह जमा तेरह बटा दो, तो ये तुम्हारा आ जाएगा तीस बटा दो और ये तुम्हारा आ जाएगा पंद्रह सेंटीमीटर, ये निकल गया। उसके बाद त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालोगे root S S minus A S minus B S minus C, तो अब आप यहाँ पे लिखो एस तुम्हारा निकल गया पंद्रह, पंद्रह माइनस पाँच क्योंकि पहली साइड ए पाँच थी, पंद्रह माइनस बारह क्योंकि बी बारह है, और पंद्रह माइनस तेरह क्योंकि सी तेरह है। ये वैल्यूज पुट कर दी ए बी सी की। अब उसके बाद में इसको हल करोगे, पंद्रह में से पाँच गए तो कितना आया दस, तो ये आपका हो जाएगा पंद्रह, इसको हल करके आया दस, इसको हल करके आया तीन, इसको हल करके आया दो, ये आपके पास वैल्यूज आ गई। बस अब वर्गमूल निकालना है। वर्गमूल निकालने के लिए यही तरीका देखो, एक एक संख्या देख लो आप। आप इसको ऐसे लिख सकते हो, पंद्रह को लिख सकते हो पाँच गुना तीन, ठीक है, ये लिखा गया। दस को लिख सकते हो दो गुना पाँच, ये लिखा गया। फिर गुना तीन गुना दो, ठीक है, ये हो गया। अब ये दो पाँच है, इनसे एक पाँच बाहर निकल आएगा, इन दोनों तीन से एक तीन बाहर निकल आएगा, इन दोनों दो से एक दो बाहर निकल आएगा, तो कितना हो गया ये पाँच तिया पंद्रह दूनी तीस, तीस वर्ग सेंटीमीटर ये इसका क्षेत्रफल आ गया बोर्ड का। ठीक है, अब त्रिभुज का क्षेत्रफल तीस वर्ग सेंटीमीटर आ गया, तो पेंटिंग करने का व्यय हम किस प्रकार से निकालते हैं, आपका तीस प्रति वर्ग सेंटीमीटर दे रखा है, एक वर्ग सेंटीमीटर पे तीस रुपये है, तो तीस वर्ग सेंटीमीटर पे क्या होगा, इन दोनों को गुना कर देंगे, सो नौ सौ रुपये आपका बोर्ड पर पेंटिंग करने का व्यय होगा। तो ये दोनों प्रश्न हमने करे हैं, जहाँ पर हमने देखा इसका एप्लीकेशन कैसे होता है, हीरोन्स फॉर्मूले को कैसे हम दैनिक जीवन में इस्तेमाल करते हैं।
अब स्वयं प्रयास कीजिए। एक समद्विबाहु त्रिभुज समद्विबाहु त्रिभुज कौन सा होता है जिसकी दो भुजाएँ बराबर होती हैं? उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिसकी प्रत्येक समान भुजा पंद्रह है, यानी पहली भुजा पंद्रह और दूसरी भुजा भी पंद्रह, क्योंकि दो भुजाएँ बराबर हैं और तीसरी भुजा बारह है। तो ए है पंद्रह सेंटीमीटर, बी है पंद्रह सेंटीमीटर, सी है बारह। इसका हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो त्रिभुज की तीनों भुजाएँ दे रखी हैं, तो क्षेत्रफल निकालने का कौन सा तरीका अच्छा रहेगा? हीरोन सूत्र अच्छा रहेगा। तो हम इसको अप्लाई करते हैं फॉर्मूले को। ए की जगह आप लिखोगे पंद्रह, बी की जगह लिखोगे पंद्रह और सी की जगह लिखोगे बारह बटा दो। तो अब पंद्रह पंद्रह तीस, तीस और बारह बयालीस बटा दो, तो ये आपका आ गया इक्कीस सेंटीमीटर। ये आ गया जैसे सेंटीमीटर है। अब हम इसका क्षेत्रफल निकालते हैं। क्षेत्रफल के लिए हीरोन सूत्र रहेगा एस एस माइनस ए। तो अब एस की वैल्यू कितनी आई है यहाँ पे? इक्कीस आई है। तो इक्कीस, इक्कीस माइनस आपकी बराबर भुजाएँ हैं पंद्रह पंद्रह, तो इक्कीस माइनस पंद्रह, इक्कीस माइनस पंद्रह और इक्कीस माइनस बारह, ठीक है। तो यह हो गया इक्कीस, इक्कीस माइनस पंद्रह कितना हुआ? छः। दूसरा इक्कीस माइनस पंद्रह, इससे छः, और इक्कीस माइनस बारह हुआ नौ। अब जब हम इसको हल करेंगे, आप एक दो छः, इससे एक छः बाहर आ सकता है, ये नौ, इससे एक तीन बाहर आ सकता है। इक्कीस जो होता है वो होता है तीन गुना सात, तो ये इसकी किसी के साथ भी पेयरिंग नहीं हो रही तीन गुना सात की, है ना। तो हम ये बोल सकते हैं छः और तीन बाहर आ गया, छः गुना तीन बाहर आ गया, तो ये हो गया तुम्हारा अट्ठारह रूट इक्कीस, और यहाँ लिख दो सेंटीमीटर स्क्वायर या वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है। ये इसका क्षेत्रफल हो गया, ये आपका उत्तर हुआ, ठीक है। अब अगला देखिए, किसी पार्क में एक फिसल पट्टी बनी हुई है, इसकी पार्श्वीय दीवारों साइड वॉल्स में एक दीवार पर किसी रंग से पेंट किया गया है, उस पर पार्कों को हरा भरा साफ रखिए लिखा गया है। यदि दीवारों की विमाएँ हैं पंद्रह, ग्यारह और छः, दीवारों की विमाएँ पंद्रह, ग्यारह और छः है, आप ये देख रहे हो पंद्रह, ग्यारह और छः, तो रंग से पेंट हुए भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हम इस पार्क का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, रंग से पेंट हुए भाग का क्षेत्रफल, तो ये यानी अंदर का आपको निकालना है, दीवारों का क्षेत्रफल आप नहीं निकाल सकते हो बच्चों, इसके अंदर जो एनक्लोज्ड पोर्शन रहा, रंग से जो एनक्लोज्ड पोर्शन है, अंदर जो पोर्शन है, इसका हम क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। प्रश्न से थोड़ा सा ये इसकी भाषा इस प्रकार से है कि ये क्लियर नहीं हो रहा, ठीक है। अब हम इस प्रश्न को करेंगे, हम क्या कर रहे हैं, रंग से पेंटेड दीवारें हैं चारों तरफ, तो अब उसके अंदर कितना क्षेत्रफल है, चार तीनों तरफ दीवारों से पेंटेड, तो वो क्षेत्रफल हम बाहर निकाल रहे हैं। तो अब आपकी एक साइड है पंद्रह, दूसरी साइड है ग्यारह और तीसरी साइड है छः। अब हम इनको जोड़ते हैं, अर्ध परिमाप निकालते हैं, पंद्रह जमा ग्यारह जमा छः बटा दो, तो ये आपका कितना आ जाएगा, बत्तीस, बत्तीस बटा दो, ये आपका आ जाएगा सोलह मीटर। ये अर्ध परिमाप हो गया, यहाँ पे आपको एक मार्क्स मिल जाएगा। उसके बाद हीरोन क्षेत्रफल निकालेंगे। एरिया का फॉर्मूला ये भी होता है, मतलब आप त्रिभुज का जो दिखाओ ना, इसको भी हम क्षेत्रफल बोलते हैं, या आप बोलेंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर है S S minus A S minus B. S की जगह लिख लो सोलह, सोलह माइनस ए साइड कितनी है पंद्रह, फिर लिखिए सोलह माइनस ग्यारह, फिर सोलह माइनस छः, तो हो गया सोलह, सोलह में से पंद्रह गए बचा एक, ग्यारह गए बचा पाँच, सोलह में से छः गए दस। अब हमें इस वर्गमूल को हल करना है, तो अब इसको हल करने के लिए हम क्या करेंगे, सोलह जो है आप जानते हो कि सोलह को हम लिख सकते हैं चार गुना चार, सोलह चार गुना चार, चार का वर्ग होता है सोलह, और एक ऐसे ही रहेगा पाँच, और जो दस है उसको पाँच गुना दो लिख सकते हो, ठीक है। तो इससे एक पाँच बाहर आ जाएगा और इससे एक चार बाहर आ जाएगा और रूट दो अंदर रह जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया बीस रूट दो मीटर स्क्वायर, ये आपका क्षेत्रफल आ गया उस पार्क का, ठीक है। तो आज की वर्कशीट में बच्चों हमने ये सीखा, ये दोबारा से मैं आपको पुनः बता देती हूँ। एक त्रिभुज का क्षेत्रफल एक आपको ऐसे दिया है, एक ये दिया है, जहाँ पर लंबाई निकालनी आसान हो, ऐसे ऊंचाई, और आधार पता हो जिसको हम बी बोलते हैं, तो हाफ बी इंटू एच करके आप निकाल लो, ठीक है। इसको हम कक्षा पाँचवीं से ही सीख रहे हैं इस सूत्र को। तो जहाँ ज़रूरत हो, जैसा आपके पास आंकड़े उपस्थित हो, उसी से आप फार्मूला लगाते हो। यहाँ पर ये जो हीरोन सूत्र है ये आप तब लगाते हो जब एक त्रिभुज की तीनों साइड की लंबाई दे रखी हो, तब आप अर्ध परिमाप निकालोगे, एस निकालोगे, जो कि तीनों को जोड़ के बटा दो करके आता है, और फिर उसके बाद आप क्षेत्रफल निकालने के लिए ये यूज करते हो, root S, S minus A, S minus B, S minus C, इसका वर्गमूल निकाल लेते हो, तो उसके बाद त्रिभुज का क्षेत्रफल निकल आता है, ठीक है। ये चार मार्क्स का क्वेश्चन आपके पेपर में आता है। सारे क्वेश्चन बहुत ही सरल हैं, बिल्कुल मुश्किल नहीं है। वर्कशीट नंबर वन में भी जो क्वेश्चंस दिए थे हमने रेशो वाले, अनुपात वाले, याद है, वो भी पेपर में आ जाते हैं। ये दोनों वर्कशीट में जो क्वेश्चंस है ये दोनों इंपॉर्टेंट है, तो आप इसकी तैयारी कर लोगे, आपकी एनसीईआरटी की प्रिपरेशन भी हो जाएगी। I hope the concept is clear to you now. आप इस काम को करिए, इसकी पिक्स अपनी टीचर्स को सेंड कीजिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, और हम नेक्स्ट वर्कशीट की डिस्कशन में फिर मिलते हैं आपसे। तब तक के लिए विश्राम, बाय बाय।